Hi guys, welcome to my channel law centre. Guys, आज हम जानेंगे जो हरियाणा में kanyadan मिलता है वह कौन व्यक्ति ले सकता है, कितना kanyadan मिलता है और इसके साथ में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। गाइज, अगर आप इस वीडियो को पूर्ण रूप से देखते हैं, पूरी वीडियो देखते हैं, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपका जो kanyadan का फॉर्म है वो हंड्रेड परसेंट अप्रूव होगा और आपको kanyadan मिलेगा। आपको इसके बाद में किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो इसके बाद में आपको किसी से भी कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है और आपका kanyadan आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। मैं इस वीडियो में इन डॉक्यूमेंट के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट हैं जो आपको बताऊंगा कि जो kanyadan का फॉर्म होता है वो आपका किस लिए रिजेक्ट होता है और आप अगर ये डॉक्यूमेंट इसके साथ लगाते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा और हंड्रेड परसेंट अप्रूव होगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों ये फॉर्म पहले तो इसकी कंडीशन दिखाता हूँ मैं आपको, कौन अप्लाई कर सकता है। लड़का या हरि प्रार्थी हरियाणा का राज्य का स्थायी निवासी हो। दोस्तों जो लड़की है वह हरियाणा की स्थायी निवासी हो, लड़का नहीं। लड़का कहीं किसी भी स्टेट का हो सकता है, लड़की सिर्फ हरियाणा की स्थायी निवासी हो तो वह इस फॉर्म को अप्लाई कर सकती है। दूसरी बात, अनुसूचित जाति, विमुक्ति जाति एवं टापरीवश जाति, सामान्य वर्ग एवं पिछड़े वर्ग के परिवार जिनका नाम गरीबी रेखा में गरीबी सूची में दर्ज है, जिसका नाम गरीबी रेखा सूची में दर्ज है, वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। दूसरी बात, समाज के सभी वर्ग के परिवार, मतलब पूरे हरियाणा में कोई भी व्यक्ति जिसके पास ढाई एकड़ से कम भूमि हो और जिनकी सभी स्रोतों की वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम हो। कहने का मतलब यह है कि ऐसा कोई भी परिवार जो हरियाणा का स्थायी निवासी है, जो हरियाणा में रहता है, उसके परिवार के पास ढाई एकड़ से तो कम भूमि हो और एक लाख रुपए से उसकी परिवार की इनकम कम हो तो वह व्यक्ति इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, उसको भी kanyadan मिलेगा। मैं आपको बताऊंगा कि कितना kanyadan मिलेगा। किसी भी जाति एवं आय वर्ग से संबंधित महिला खिलाड़ी, बशर्ते कि उसने ओलंपिक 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 सोलह गैर ओलंपिक और टूर्नामेंट चैंपियन में से किसी में एक भाग लिया हो, मतलब कि हरियाणा की कोई भी लड़की जो कि ओलंपिक में गेमों में भाग लिया टूर्नामेंट में, उसको भी kanyadan मिलेगा। सभी वर्गों की विधवा जिनकी वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम है, कहने का मतलब है कि कोई भी जाति हो, चाहे वो जर्नल हो, मतलब जर्नल में ठाकुर, जाट, ये ब्राह्मण, क्षत्रिय, इस प्रकार से अन्य जाति हैं जो हरियाणा में जिनको सामान्य वर्ग में माना गया है, अगर उनकी विडो महिला महिला अगर मतलब कहने का मतलब यह है कि किसी लड़की के अगर पिता नहीं है तो उसकी माता को kanyadan मिलेगा अगर उसकी माता की इनकम एक लाख रुपए से कम है तो। इसमें मेन कंडीशन यह है कि उसका B P L ration card होना ज़रूरी नहीं है। अगर उसका B P L ration card है तो तो भी वो अप्लाई कर सकती है। अगर उसका बी पी एल अगर अगर उसका B P L ration card है तो वह इसको अप्लाई कर सकती है, तो उसको सिर्फ ग्यारह हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर वह विधवा है, चाहे वो किसी भी जाति की हो, तो उसको इक्यावन हज़ार रुपये कन्या kanyadan मिलेगा। लेकिन इसमें मेन कंडीशन है कि इसकी परिवार की जो इनकम है उस विडो महिला की, उसकी एक लाख रुपए से कम हो तो वह इसको अप्लाई करेगी तो उसको इक्यावन हज़ार रुपये kanyadan मिलेगा। लड़की की आयु अठारह वर्ष से अधिक व लड़के की आयु इक्कीस वर्ष से अधिक हो, मतलब कि जिस लड़की की शादी है उसकी आयु अठारह वर्ष से अधिक और लड़के की आयु इक्कीस वर्ष से अधिक हो। उसके बाद में कितना कितना kanyadan मिलेगा। अनुसूचित जाति, विमुक्ति जाति एवं टपरीवास जाति जिनका B P L ration card है, मतलब जिनका B P L ration card है वह इसमें इक्यावन हज़ार रुपये लेंगे। जो अनुसूचित जाति से आते हैं कोई भी हो, अगर वो अगर उसका B P L ration card है तो उसको इक्यावन हज़ार रुपये मिलेंगे। किसी भी वर्ग की विधवा महिला है, मतलब कोई भी जाति से है, जैसे कि जर्नल आ गई या कोई भी कैटेगरी आ गई या बेसहारा महिला है, मतलब कहने का मतलब ये है कि या तो उसके पति ने उसको डाइवर्स दे रखा है, या वह विडो है, विधवा है, मतलब उसको छोड़ दे रखा है, या बेसहारा है, मतलब कहने का मतलब उसका हस्बैंड सात साल से लापता है, तो उस महिला को भी इक्यावन हज़ार रुपये kanyadan मिलेगा। इस प्रकार से महिला खिलाड़ी को इकतीस हज़ार रुपये, चाहे वो किसी भी जाति से हो। सामान्य एवं पिछड़े वर्ग बी पी एल, मतलब कि B P L ration card जिसका है वो किसी भी जाति से संबंधित हो उसको ग्यारह हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर अनुसूचित जाति मतलब एस सी कैंडिडेट है, S C plus B P L है तो उसको इक्यावन हज़ार, विधवा है तो उसको इक्यावन हज़ार, महिला खिलाड़ी है तो इकतीस हज़ार, और सामान्य एवं पिछड़े वर्ग मतलब किसी भी वर्ग में है, पिछड़े और सामान्य में, तो उसको ग्यारह हज़ार। समाज के सभी वर्ग मतलब कि समाज में कोई भी व्यक्ति रहता है जो हरियाणा का स्थायी निवासी है, अगर उसके पास ढाई एकड़ से कम कृषि भूमि या उसकी एक लाख रुपए से कम वार्षिक आय है तो उसको भी ग्यारह हज़ार रुपये kanyadan मिलेगा। इसमें ये kanyadan किसको कितना मिलेगा उसके बारे में बता दिया है। अब मैं आपको बताता हूँ इसके साथ डॉक्यूमेंट कौन से लगेंगे। ये डॉक्यूमेंट मेन है दोस्तों, अगर आप ये डॉक्यूमेंट लगाते हैं तो आपको kanyadan हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं इसके साथ में जो एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट बताऊंगा उनको भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों बताता हूँ आपको कि जो वर वधू होता है, मतलब लड़ लड़की और लड़का दोनों का जन्म प्रमाण पत्र, या तो उनकी स्कूल की सर्टिफिकेट हो या फिर उनका जन्म प्रमाण पत्र हो, लड़का और लड़की का दोनों का चाहिएगा। इसमें चाहे फोटोकॉपी लगा देना, लेकिन जन्म का प्रूफ दोनों का लगेगा, लड़का और लड़की का। दो डॉक्यूमेंट तो ये हो गए। जाति प्रमाण पत्र लड़की की लगा सकते हैं, लड़के का नहीं लगेगा, सिर्फ लड़की का जाति प्रमाण पत्र लगेगा। लड़की का नहीं है तो उसके पिता का लगा दें, उसके पिता का नहीं है तो माता का लगा दें। माता पिता और लड़की, इन तीनों में से किसी का भी जाति प्रमाण पत्र है तो उसका जाति प्रमाण पत्र आप इसमें लगा सकते हैं।
हरियाणा रिहायशी प्रमाण पत्र की फोटो प्रति, कहने का मतलब यह है कि अगर जो हरियाणा रेजिडेंस है, रिहायशी प्रमाण पत्र जिसे डोमिसाइल कहा जाता है, अगर वह लड़की की है तो वो लगा दें, अगर लड़की की नहीं है तो उसके पिता की लगा दें, माता की लगा दें, तीनों में से लगेगी, लड़का की जो लड़का है उसकी नहीं लगेगी। और आधार लिंक बैंक पासबुक की फ़ोटो प्रति, जो आधार कार्ड लगेगा वह लड़की के माता पिता जो फॉर्म अप्लाई करते हैं उसकी बैंक की पासबुक लगेगी, और बैंक की पासबुक वह पासबुक लगाना जिसके साथ आधार लिंक हो। राशन कार्ड की फ़ोटो प्रति लड़की के राशन कार्ड के फोटो प्रति लगेगी, लड़की के राशन कार्ड की जिसमें लड़की का नाम हो, दोनों साइड से लगानी है। राशन कार्ड की फ़ोटो प्रति स्कैन करके आवेदनकर्ता का आधार कार्ड लड़की के माता या पिता में से कोई भी फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, उन दोनों में से जो फॉर्म अप्लाई करेगा उसका आधार कार्ड लगेगा। और लड़की व लड़के का आधार कार्ड, ये दोनों का लगेगा, लड़की का और लड़के का दोनों का आधार कार्ड लगाना है। आय का प्रमाण पत्र, ये दोस्तों मैंने इसमें मैं बताता हूँ इसके बारे में आपको। जो आय का प्रमाण पत्र है वह किसका लगेगा? आय का प्रमाण पत्र यदि राशन कार्ड बी पी एल नहीं है तो आय का प्रमाण पत्र लगेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर किसी का राशन कार्ड बी पी एल नहीं है तो उसका इनकम का सर्टिफिकेट लगेगा, और वो इनकम प्रमाण पत्र एक लाख रुपए से कम का हो। अगर पूरा एक लाख रुपए है तो भी कन्यादान नहीं मिलेगा। तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि जो आय का प्रमाण पत्र सिर्फ इनकम सर्टिफिकेट उन्हीं की लगेगी जिसका बी पी एल राशन कार्ड में दर्ज नाम नहीं है। अगर राशन कार्ड में बी पी एल राशन कार्ड में नाम बी पी एल सूची में नहीं दर्ज है तो इनकम सर्टिफिकेट लगेगी, और वो इनकम सर्टिफिकेट लगेगी जिस पे लिखा हुआ होगा अदर पर्पज़। कहने का अर्थ यह है कि जो एस डी एम जारी करता है, एस डी एम के द्वारा बनी हुई इनकम सर्टिफिकेट लगानी है जिस पे अदर पर्पज़ लिखा हुआ हो। तहसीलदार वाली नहीं लगानी है, क्योंकि तहसीलदार वाली इनकम सर्टिफिकेट पे लिखा होता है only for for education purpose, और ये अदर पर्पज़ की इसलिए लगानी है क्योंकि हमें कन्यादान चाहिए और वो एजुकेशन से संबंधित नहीं है, वो अदर पर्पज़ से संबंधित है। तो ये आय का प्रमाण पत्र सिर्फ उसी का कैंडिडेट का लगेगा जिसका बी पी एल राशन कार्ड नहीं है, और अन्यथा किसी का नहीं लगेगा। लड़का व लड़की की फ़ोटो लगानी है, शादी का कार्ड लगाना है, और मृत्यु प्रमाण पत्र यदि प्रार्थी विधवा है तो। अगर कोई महिला किसी भी जाति की है उसका बी पी एल राशन कार्ड होना ज़रूरी नहीं है, अगर वह इस फॉर्म को अप्लाई करती है तो उस, उसके पति का मृत्यु प्रमाण पत्र लगेगा। और अगर लड़की के माता पिता में से दोनों में से कोई नहीं है, अगर वह अनाथ है तो माता पिता के माता पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र लगेगा। और किसी कंडीशन में ये हो सकता है कि पिता की मृत्यु हो जाती है और माता दूसरी जगह शादी कर लेती है, तो उसका जो पंचायत वगैरह से या डाइवर्स सर्टिफिकेट लिखित में जो होता है वो उस बच्चे का अनाथ का सर्टिफिकेट इसके साथ लगाना है और वो बच्चा फॉर्म अप्लाई करेगा। तो दोस्तों ये डॉक्यूमेंट है, इसकी मैं आपको बताता हूँ आपको किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है। इन सभी इसके साथ में एक आवेदनकर्ता की फ़ोटो लगानी है और एक सिंपल का, कागज़ पर जो फॉर्म अप्लाई करेगा लड़का लड़का के सॉरी लड़की के माता या पिता में से उसके सिंपल कागज़ पर सिग्नेचर करवाने हैं और उसके साथ में फ़ोटो लड़की की, आवेदनकर्ता की फ़ोटो, मतलब कि माता पिता में से जो फॉर्म अप्लाई करा उसकी फ़ोटो और लड़के की, तीनों की फ़ोटो लगानी है। ये डॉक्यूमेंट हैं, इन सभी की एक पी डी एफ बनानी है आपको, कंप्लीट एक पी डी एफ बनानी है सभी डॉक्यूमेंट, टोटल डॉक्यूमेंट उसमें आ जाएं। उसके बाद में आपको क्या करना है, जैसे आप इसकी कंप्लीट यहाँ से लेके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं आप कंप्लीट इनकी एक पी डी एफ लगाना, इसके साथ में आवेदनकर्ता की फ़ोटो लगाना और इस फॉर्म को आप saral haryana पोर्टल से अप्लाई करवा दें। दोस्तों ये फॉर्म जब आप अप्लाई करेंगे तो इसका मात्र दस रुपये चार्ज है फॉर्म का, और आपको ये जब आप फॉर्म अप्लाई कर देते हैं उसके बाद में आपका प्रिंट आउट जब उसका आ जाएगा डॉक्यूमेंट का फॉर्म अप्लाई करवाने के बाद में, तो उसकी रिसिप्ट आपके पास आएगी। उस रिसिप्ट को लेकर आप S C B C welfare department, जो जिसे kanyadan डिपार्टमेंट कहा जाता है, S C B C welfare department बोला जाता है उसको, उस डिपार्टमेंट में सो आप इस रिसिप्ट को चेक करवा के अपने फॉर्म को चेक करवा सकते हैं कि मेरा फॉर्म सही है या गलत। अगर गलत होगा तो आप इसको दोबारा अप्लाई करवा दें वहाँ से रिजेक्ट करवा के। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इस फॉर्म को आप किस प्रकार अप्लाई करें। सबसे पहले आपको जो फॉर्म अप्लाई करना है तो उसमें विशेष इस बात का ध्यान रखना है, अगर किसी का राशन कार्ड बी पी एल है तो उसमें फर्स्ट कैटेगरी आपको बी पी एल ही चूज करना है, उसमें S C B C other कुछ भी नहीं चूज करना। आपको फर्स्ट में जो ऑप्शन होगा बी पी एल उसी को चूज करना है। उसके बाद में वो कुछ भी मांगे उसकी जाति वगैरह वो उसमें डाल देना है। दूसरी बात यह है कि अगर कोई महिला विधवा है तो आपको उसमें उसकी पहले जाति चूज नहीं करनी, सबसे पहले उसमें विडो कैटेगरी चूज करनी है। उसके बाद में जो कुछ भी मांगे वो अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि अगर आप S C category S C category choose कर लेते हैं, बी पी एल नहीं करते हैं फर्स्ट में, तो इक्यावन हज़ार की जगह आपको ग्यारह हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आप फर्स्ट में B P L category choose कर लेते हैं तो आपको ग्यारह हज़ार नहीं मिलेंगे, आपको इक्यावन हज़ार रुपये मिलेंगे। दूसरी बात यह है कि अगर आप विडो हैं किसी भी जाति से, अगर फर्स्ट में अपनी जाति चूज़ कर लेते हैं S C sorry B C O B C जो भी है आपकी, तो आपको ग्यारह हज़ार मिलेंगे। आप सीधा पहले बी पी एल कटे सॉरी सीधा पहले विडो कैटेगरी चूज़ करें, उसके बाद में फॉर्म अप्लाई करें तो आपको इक्यावन हज़ार रुपये मिलेंगे। इस प्रकार आपको फॉर्म भरना है और अपना फॉर्म वहाँ पे जाके सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में, जिसे कन, kanyadan डिपार्टमेंट या S C B C welfare department कहा जाता है, अपने डिस्ट्रिक्ट में होता है ये हेडक्वार्टर, उसमें जमा करवा दें। जमा नहीं करवाना आपको, फाइल आपको डॉक्यूमेंट चेक करवाने हैं बस। आपका kanyadan अगर आपके डॉक्यूमेंट सही है और आप आपने फॉर्म सही भर रखा है तो आपका kanyadan हंड्रेड परसेंट आपके अकाउंट में आएगा। दोस्तों इस प्रकार आप इस फॉर्म को अप्लाई कर दें, किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। मैं आपको फिर बताता हूं, आप विशेष ध्यान रखें कि जो इसमें आवश्यक दस्तावेज हैं इनकी एक ही पी डी एफ बना लें आप और वो एक पी डी एफ लग अटैच कर दें। क्यों होता क्या है कि आप इनकी अलग अलग पी डी एफ बनाते हैं तो जो उनका सॉफ्टवेयर होता है उन पे उस सॉफ्टवेयर पे कंप्लीट डॉक्यूमेंट पहुंचते नहीं हैं। इसलिए आपको क्या करना है कि एक पी डी एफ बना लेना है, उस पी डी एफ के अंदर सारे डॉक्यूमेंट लगा देने हैं, जिससे कि आपकी कंप्लीट पी डी एफ एक ही पी डी एफ में वहाँ पे खुल जाएगी और आपके सभी डॉक्यूमेंट उन डिपार्टमेंट के पास पहुँच जाएंगे, जिसके कि जिससे कि आप kanyadan फॉर्म अप्रूव करने में उनको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी और आपको किसी प्रकार का कोई भी चक्कर दफ्तर का नहीं लगाना होगा। तो दोस्तों, अगर इस प्रकार आप हरियाणा गवर्नमेंट से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं स्कीम के बारे में या किसी भी प्रकार की कोई भी सूचना, कोई भी स्कीम के बारे में सूचना चाहते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आपने अपना आपने हमें अपना कीमती समय दिया, इसके लिए धन्यवाद।